फ्रेंड्स, मैं हूं Zeba Khan और वेलकम है आपका मेरे चैनल Working Woman's Kitchen में। आज मैं आप लोग को बताने जा रही हूं बहुत ही यमी यमी और टेस्टी Soya Chunks के cheese balls. इससे पहले अगर आपने ट्राई किए हों तो एक बार आप मेरी रेसिपी को फॉलो करते हुए ज़रूर ट्राई करिएगा। वैसे तो मुझे पता है कि आपने ट्राई नहीं किए होंगे, तो एक बार तो ट्राई करना बनता है। ये बहुत ही टेस्टी होते हैं, ऊपर से बड़े ही टेस्टी और अंदर से बहुत ही जूसी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं, देखते हैं हमें क्या-क्या चाहिए है। तो सबसे पहले हम लोग लेंगे Soya Chunks. ये मैंने एक कटोरी लिया था और इसको मैंने एक घंटे पहले ल्यूकवार्म वाटर में सोक कर दिया था। अगर आपके पास टाइम कम हो तो आप आधे घंटे के लिए भी इसको भिगो सकते हैं गर्म पानी में, लेकिन आपको भिगोना रहेगा। अब इसको हम लोग अच्छे से स्क्वीज़ कर लेंगे, इसके अंदर का जितना भी पानी होगा वो सब निचोड़ के निकाल लेंगे। तो देखिए ये मैंने निकाल लिया था। अब मैंने एक ग्राइंडिंग जार लिया है, इसमें ये सभी Soya Chunks को डाल दे रही हूँ और इसको बारीक पीस लूँगी। तो बिल्कुल ये देखिए जैसे कीमा होता है ना, सेम इसी तरह से ये पिस के रेडी हो जाएगा। तो ये देखिए बहुत ही अच्छा ये पिस के रेडी हो गया है, बहुत ही महीन भी है, बारीक बिल्कुल पिसा हुआ है। अब हमें लेना है दो बॉयल पोटैटोज़। तो यहाँ पे मैंने दो उबले हुए आलूओं को लिया है और उसको मुझे बिल्कुल महीन कर लेना है। तो इसको हम एक फोर्क की हेल्प से बिल्कुल बारीक कर लेंगे। इसमें मोटे-मोटे पीसेस इसके नहीं रहना चाहिए। तो इसको मैश कर लेना है अच्छे से। ये अच्छे से देखिए मैश हो चुका है। अब इसमें मैंने ये जो Soya Chunks को पीस के रखा था उसको मिला दूंगी। तो ये सारा मिक्सचर मैं इसमें मिला दे रही हूँ। साथ ही में मैं इसमें डालूंगी एक प्याज है ये मीडियम साइज़ की, इसको मैंने बारीक चॉप किया हुआ है। दो से तीन हरी मिर्च है। आधा चम्मच मैं इसमें नमक मिला दे रही हूँ। आधा चम्मच मैंने इसमें रेड चिली पाउडर मिलाया है। वन फोर टी स्पून मैंने मिला दिया है हल्दी पाउडर। हाफ टी स्पून ज़ीरा पाउडर मिला दिया है मैंने और हाफ टी स्पून मैंने मिलाया है आमचूर पाउडर। और साथ ही में मैं इसमें डाल दूंगी हाफ टी स्पून ये सब्ज़ी मसाला है, या अगर आपके पास चिकन मसाला हो तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। तो जो भी मसाला घर में अवेलेबल हो आप उसको मिला सकते हैं, और अगर दोनों ही चीज़ें नहीं हो तो आप इसकी जगह पर गरम मसाला भी ऐड कर सकते हैं। इन सारी चीज़ों को आपस में अच्छे से मिला लेना है। तो खूब अच्छे से इसको मिला लीजिए। तो ये देखिए सब कुछ अच्छे से आपस में मिल चुका है। अब इसके बाद मैं इसमें ऐड कर दूंगी टू टीस्पून मैंने यहाँ पे डाला है कॉर्नफ्लोर, और इसके बाद इसको भी मैंने अच्छे से मिला लिया है। अब मैंने हाथ में इसमें लगाना है हल्का सा ऑयल, और ऑयल लगाने के बाद मैं इसका एक छोटा सा पोर्शन लूँगी इस मिक्सचर का, और इसमें देखिए बीच में ऐसे स्पेस करेंगे और स्पेस करने के बाद एक चीज़ क्यूब इसके अंदर रख देंगे। तो ये अमूल चीज़ क्यूब है, इसको मैंने छोटा छोटा कट कर लिया था। जितना बड़ा साइज़ बनाना हो उतनी बड़ी बॉल्स आप इसकी रेडी कर सकते हैं। तो इसी तरह से बाकी और भी हम लोग बॉल्स रेडी कर ले रहे हैं। तो ये देखिए सभी बॉल्स रेडी हो गई हैं। अब इसको हम एक घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। और अब मैं दूसरे साइड इसको फ्राई करने से पहले एक मिक्सचर रेडी कर रही हूँ। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने लिया है ये मैदा है, दो टेबल स्पून लिया है। साथ ही में मैंने यहाँ पर एक टीस्पून इसमें कॉर्नफ्लोर डाल दिया है और ये मैंने डाल दिया है one teaspoon black pepper salt और साथ ही में वन फोर टी स्पून ज़ीरा पाउडर डाल दिया। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे तो ये एक ड्राई मिक्सचर मेरा रेडी हो जाएगा। अब इसके बाद हम लोग इसमें जो हम लोगों ने बॉल्स बना के रखी हैं उसको चारों तरफ से अच्छे से कोट करना है। तो एक घंटा हो चुका है बॉल्स को सेट हुए, तो अब मैं यहाँ इसमें अच्छे से कोट कर दे रही हूँ सभी बॉल्स को। तो ये देखिए इस तरह से आपको एक एक बॉल करके सभी को अच्छे से इससे कवर कर देना है इस मिक्सचर से। तो ये बढ़िया सा ये कवर हो गया है। तो सारी बॉल्स चलिए मैं कवर कर लेती हूँ। तो ये देखिए सभी बॉल्स कवर हो गई हैं। अब दूसरे साइड मैंने एक कढ़ाई चढ़ा दी है, इसमें मैंने ऑयल अच्छे से गर्म कर लिया है और फिर इसके बाद गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर दिया है। लो करने के बाद ही हम लोग ये बॉल्स डालेंगे, क्योंकि ऑयल जब बहुत हाई फ्लेम में अगर आप डालेंगे तो ये जो बॉल्स हैं ये ऊपर से जल जाएंगी और अंदर तक के पकेंगी नहीं। तो लो फ्लेम पर ही इसको डालें और जब सारी बॉल्स जितनी भी इसमें आएंगी एक बार में ऑयल में डल जाए, उसके बाद ही गैस की फ्लेम को आपको मीडियम रखना है, हाई नहीं करना है। मीडियम फ्लेम में इनको गोल्डन होने तक के फ्राई करना है। तो गोल्डन ब्राउन होने तक के फ्राई करें, अंदर तक की इसमें जो चीज़ है वो भी मेल्ट हो जाएगी और ये बॉल्स अंदर से अच्छे से पक भी जाएंगी और ये बहुत ही ऊपर से क्रंची बनेंगी और बहुत ही टेस्टी होती है, बहुत ही आसानी से बन जाती है। तो आप भी इसको ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए बॉल्स बिल्कुल रेडी हो गई हैं। अब मैं इसको ऑयल से बाहर निकाल लेती हूँ और इसको हम लोग एक सर्विंग प्लेट में निकाल के सर्व करेंगे। तो इसको मैं टोमेटो केचप के साथ सर्व करूँगी। तो इस तरह से ये सभी बॉल्स रेडी हो गई हैं। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड बेल आइकन दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा ताकि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहें। और आप मेरी वीडियो को अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें ताकि उन्हें भी ये वीडियोस मिल जाए। Thank you for watching this video.